नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संचिता भट्टाचार्य। आज हमारे पास एक बहुत ही दिलचस्प विषय है जो Indo Islamic architecture है। विषय है पेंटिंग। Indo Islamic architecture के बारे में हम क्या जानते हैं, पहले हम जानें। Indo Islamic architecture भारतीय उपमहाद्वीप की वास्तुकला है जिसे इस्लामिक संरक्षकों और उद्देश्यों के लिए बनाया गया। दोनों प्रकार की इमारतों में अनिवार्य रूप से एक ऊंचे गुंबद के नीचे एक ही बड़ा स्थान होता है और पूरी तरह से अलंकारिक मूर्तिकला से बचना चाहिए, जो हिंदू मंदिर वास्तुकला के लिए महत्वपूर्ण है। आठवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान तुर्की, अरब और मंगोलियाई संस्कृतियों ने भारत की मुख्य सांस्कृतिक धारा में आक्रमण करना शुरू कर दिया था। जब वे विदेशी सांस्कृतिक लोग मध्ययुगीन काल के दौरान भारत में रहने लगे तो उन्होंने अपने वास्तुशिल्प चमत्कारों यानी मस्जिदों, महलों, मकबरों और किलों के निर्माण के लिए स्थानीय हिंदू राजमिस्त्री को नियुक्त किया। ये इस कारण से है कि हम विभिन्न का मिश्रण देखते हैं। तो चलो जानते हैं मध्यकालीन भारत के इन स्थापत्य कार्य में सांस्कृतिक प्रभाव, cultural influences in these architectural works of medieval India. अर्धगोलाकार गुंबदों के एक नई भारतीय शैली का अर्थ है शंकाकर खनिक जो पहले बौद्ध या हिंदू देवताओं के मंदिर में उपयोग किए जाते थे। स्तंभों के गिलहरी रूप खनिकों के बिना मस्जिदें, छोटे धनुषाकार स्तंभ सांस्कृतिक शैली के मिश्रण के कुछ अन्य उदाहरण है। इस पाठ में मध्यकालीन भारत के केवल कुछ स्मारकों के उदाहरण लिए गए हैं जिसमें Indo Islamic architecture की कला में विभिन्न सांस्कृतिक प्रभावों का मिश्रण अच्छी तरह से स्थापित है। Indo Islamic वास्तुकला की विशेषता क्या है?
Indo Islamic architecture मुख्य रूप से इस्लामिक संरक्षकों और उद्देश्यों के लिए इस्लामिक शासकों द्वारा आकार में भारतीय उपमहाद्वीप का संरचनात्मक डिज़ाइन है। इंडो इस्लामिक वास्तुकला की सबसे महत्वपूर्ण विशेषताओं में इसके चारों ओर विशाल गुंबद और स्तंभ, बड़े खुले यार्ड और महान मीनारें शामिल है। Indo Islamic architecture भारतीय उपमहाद्वीप की वास्तुकला है, जिसे इस्लामिक संरक्षकों और उद्देश्य के लिए बनाया गया था। सिंध में प्रारंभिक अरब उपस्थिति के बावजूद घुरिद वंश के राजधानी के रूप में दिल्ली की स्थापना के साथ भारत इस्लामी वास्तुकला का विकास शुरू हुआ। भारतीय उपमहाद्वीप की इस्लामी वास्तुकला, जिसे इंडो इस्लामिक वास्तुकला भी कहा जाता है, फारसी और तुर्की वास्तुकला से अत्यधिक प्रभावित थी। दिल्ली सल्तनत की स्थापना के बाद भारत में तुर्की वास्तुकला के प्रभाव देखा जाने लगा और यह तुगलक वंश के युग में अपने उच्चतम बिंदु पर पहुँच गया। भारतीय उपमहाद्वीप की इस्लामी वास्तुकला, जिसे Indo Islamic वास्तुकला भी कहा जाता था, कहा जाता है, फारसी और तुर्की वास्तुकला से अत्यधिक प्रभावित थी। ये हमने आपसे बात भी किया था, पहले आपको बोला भी था। लेकिन दिल्ली सल्तनत के स्थापना के बाद भारत में तुर्की वास्तुकला का प्रभाव देखा जाने लगा और यह तुगलक वंश के युग में अपने उच्चतम बिंदु पर पहुँच गया। तुर्की वास्तुकला का उभार वाला पहलू व्यापक पैमाने पर मेहराब और गुंबद के डिज़ाइन का एक संयोजन है। यह न केवल एक आश्चर्यजनक रूप देता है, बल्कि गुंबद एक मनभावन क्षितिज दृश्य प्रदान करता है। मेहराब और गुंबद को मज़बूत सीमेंट की ज़रूरत थी और तुर्की ने अपनी इमारतों में अच्छी गुणवत्ता वाले हल्की मोटर का इस्तेमाल किया। बेहतर सामग्री और मोटर के साथ वास्तुकला का यह रूप भारत के उत्तरी भाग में लोकप्रिय हो गया। सजावट के लिए तुर्क ज़्यादातर फूलों और शिलालेख और कुरान के सुलेख ग्रंथों को पसंद करते थे, जो मानव या जानवरों के आंकड़ों के बजाय बहुत ही कलात्मक तरीके से जुड़े हुए थे।
मोटर के अलावा तुर्की द्वारा निर्माण में लाल बलुआ पत्थर, पीले बलुआ पत्थर और संगमरमर का व्यापक रूप से उपयोग किया गया था। हालाँकि भारत में लाल पत्थर महँगे थे और आसानी से उपलब्ध नहीं थे, इसीलिए वास्तुकारों ने ग्रिस्टन को प्राथमिकता दी क्योंकि ये आसानी से उपलब्ध और सस्ता भी था। ये है कुतुब मीनार। बनाने का प्लानिंग किनका था? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाए थे, इसीलिए उस मीनार का नाम था कुतुब मीनार। ये कुतुबुद्दीन ऐबक का आ, फोटो है। तो हम जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में, फिर हम कुतुब मीनार के बारे में भी हम जानेंगे। तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश के पहले शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने सबसे पहले इस मीनार को विजय के प्रतीक के रूप में बनवाना शुरू किया, लेकिन बाद में उन्होंने इसे अपने दिल्ली गुरु सूफी संत बख्तियार काकी को एक उपहार के रूप में प्रयोजित किया था। इस मीनार को कुतुब मीनार के नाम से जाना जाता है। यह मीनार वास्तुकला की इंडो तुर्की शैली का एक अच्छा उदाहरण है। पत्थरों पर उकेरे गई प्रत्येक कहानी पर इसकी साहसपूर्वक बालकनियां जमा ज्यादातर कुरान से शिलालेख और समाट की उपाधियाँ है। इसमें जो कुरान, इसमें जो लिखा है ज्यादातर कुरान से शिलालेख लिया है और समा, समाट की उपाधियाँ है। और रस्सी से चलने वाली सीढ़ियाँ इसकी विशेष विशेषताएँ हैं। इसके अंदर जो सीढ़ी है वो सर्पीली टाइप के सीढ़ी है। सर्पीली टाइप क्यों बोलते हैं? सांप कभी ऐसे सीधा नहीं जाते, सब ऐसी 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 जाते। तो ऐसी इस तरह से वहाँ पे सीढ़ी भी उस तरह से है। यह भारत की सबसे ऊँची मीनार है जिसकी ऊंचाई 71.3 मीटर है। कुतुब मीनार के निर्माण में लाल और सफेद बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया। इसके ऊपरी तल पर संगमरमर के पत्थरों का भी प्रयोग किया गया था। मतलब ये ये जो इतना ऊपर तक था, इतना ऊपर में संगमरमर का पत्थर उठा के, मतलब खूबसूरती की कहीं कोई कमी नहीं रखा, वो पत्थर उठा के वहाँ पे लग, लगाया था। कितनी सुंदर तरीके से ये इमारत को बनाए थे। इसके निर्माण कार्य को मजबूत करने के लिए मोटर के रूप में प्लास्टर चुने का मिश्रण का उपयोग किया गया था, जिसकी वजह से आज भी ये मीनार एज इट इज वहीं पे है। कहीं पे कुछ भी थोड़ा सा हवा और बारिश, इतनी हवा बारिश की वजह से हो सकता है कि जो मीनार की बाहरी दीवार पे कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस आया होगा। अदरवाइज़ ये जो मीनार है अभी भी ऐसा ही है जो हम सोच सकते, हम देख सकते, इतनी दूर से भी हम जाके देखते, इतने सालों पुराने हैं। हम जब जाके देखते हैं तो भी हम यही देखते हैं कि किस तरह से ये कुतुब मीनार में जो अभी भी इसमें जो आर्किटेक्चर है वो उतना ही खूबसूरत तरीके से है जितना हम अंदर से जब हम देखते हैं इसको, इन मीनार को, तो हम यही देखते हैं कि मीनार में जब ये आर्किटेक्चर अभी भी उतना ही मज़बूत और उतना ही खूबसूरत, उतना ही इसकी सुंदरता को लेके चल रहे हैं जितना पहले वो था। तो इस तरह से कुतुब मीनार को हम जितना भी, जितने पुराने भी हो, लेकिन हम पुराने कुतुब मीनार को हम आ, उसी तरह से ही हमें हमें समझ में आ रहा है कि कुतुब मीनार इतना ही आ, सुंदर तरीके से है, इतनी ब्यूटी अभी भी बरकरार है। बाद में राजा इल्तुतमिश ने दूसरी, तीसरी और चौथी कहानियों को पूरा करवाया, लेकिन अंत में पांचवी मंजिल का निर्माण तुगलक वंश के सम्राट फिरोज शाह तुगलक द्वारा किया गया था। ये कुतुब मीनार की दूसरी चित्र है, आपके सामने है। इसलिए मैंने ये बीच वाला चित्र जो है, इसमें डिज़ाइन और इसमें आर्किटेक्चर का जो ब्यूटी है, ये आप अच्छी तरह से समझ सकते हो, देख सकते हो। कहीं कुछ कमी नहीं है, एक एक छोटा छोटा माइन्यूट वर्क है और सारे जगह पे इसको फैलाया गया है डिज़ाइन को, और सुंदर तरीके से जो इसमें जो कलर, जो जिस तरह से इसमें जो पत्थर से, लाल पत्थर से, सफेद पत्थर से, जिस जिस तरह से इन्होंने किया था, कहीं कैलकुलेशन की कोई कमी नहीं है। जहां पे लाल पत्थर है वहां पे लाल पत्थर लगाया, जहां पे सफेद है सफेद लगाया, एकदम टॉप में संगमरमर का पत्थर, जैसे मार्बल स्टोन को हम संगमरमर का पत्थर बोलते हैं, तो वो लगाया, उसमें भी डिजाइन किया, उसमें भी कारीगरी किया, कहीं कुछ छोड़ा नहीं आर्टिस्ट ने। तो ये कुतुब मीनार का बीच वाला जो पहले मंजिल के वहां पे जो जहां पे डिजाइन भरपूर बनाए थे, ये डिजाइन का के लिए ये चित्र आप बहुत अच्छी तरह से देखोगे तो आपको समझ आ, समझ जाएंगे कि कितना खूबसूरत तरीके से आर्टिस्ट ने बनाए थे। सो कुतुब मीनार ऐतिहासिक रूप से कुतुब मीनार अद्वितीय है। सत्रहवीं शताब्दी तक दक्षिण एशियाई इस्लामी डिजाइन में ये मीनारें असामान्य थी। यह अंतराल भारत में विशिष्ट मुख्य पूर्वी शैली को धीरे धीरे अपनाने का कारण है। यह मुख्य मस्जिद से भी अलग है। यह दर्शाता है कि कैसे मूल संस्कृति ने मध्य पूर्व संरचना के डिजाइन में डिजाइन को प्रभावित किया। कुतुब मीनार हिंदू मुस्लिम परंपराओं के संश्लेषण का सबसे अच्छा उदाहरण है। मीनार का निर्माण उर्दू मजदूरों और शिल्पकारों द्वारा किया गया था, लेकिन मुस्लिम वास्तुकारों द्वारा इसकी देखरेख की जाती थी।
कुतुब मीनार की ऊंचाई 72.5, कहीं कहा कुछ ऐसा है कि 71 पॉइंट, कोई बोलते 71.5 और 6, कहीं ये बताया गया 72.5। मतलब ये मीनार को इतना बड़ा मीनार है जो अप्रॉक्सी अप्रॉक्सीमेट ये 71 72 मीटर हाई है। ईटो ईटों से बनी दुनिया की सबसे ऊंची मीनार बताती है। इसका आधार व्यास 14.3 मीटर दैट मीन्स 47 फीट है, जो शिखर के शीर्ष पर 2.7 मीटर यानी 9 9 फीट तक कम हो जाता था। इसमें तीन सौ उनासी सर्पिले सीढ़ियां है, सर्पिल सीढ़ियां है तीन सौ उनासी, नीचे से लेके ऊपर तक तीन सौ उनासी सर्पिले सीढ़ियां बनाना कोई आसान चीज नहीं है। और वो भी उस टाइम पे जब हमारे पास इतना टेक्नोलॉजी, इतना साइंटिफिक वे में इतना एडवांस नहीं था टेक्नोलॉजी, या साइंटिफिकली हम इतना एडवांस नहीं थे, उस समय पे इतनी सुंदर तरीके से जो सीढ़ियां बनाए थे वो वाकई काबिल तारीफ है। मीनार उच्च से केवल 65 सेंटीमीटर से अधिक झुकी हुई है, जिसे सुरक्षित सीमा के मीनार माना जाता है। कुतुब मीनार को Indo Islamic वास्तुकला का उत्कृष्ट उदाहरण क्यों कहा जाता है? यह मीनार वास्तुकला की इंडो तुर्की शैली का एक अच्छा उदाहरण है। प्रत्येक मंजिल पर इसकी साहसपूर्वक बालकनियां, पत्थरों पर नक्काशी द्वार अरबी शास्त्र, वे ज्यादातर कुरान से शिलालेख और सम्राट की उपाधियां है जो मैंने आपको पहले भी बताई थी, और रस्सी घुमाधार सीढ़ी इसकी विशेष विशेषताएं हैं। रस्सी घुमाधार सीढ़ी, जैसे रस्सी को हम ऐसे करके घुमाएंगे तो जैसे उसका शेप होती है, जैसे सर्पिले होती है, वो उसको किस, किसी तरह से या वर्णन करो, वो ऐसे ही हमें पता चलेगा कि इसको ऐसे ऐसे करके सीढ़ी उसकी विशेषता है। और वो सीढ़ी नीचे से लेकर ऊपर, ये नहीं कि जमीन पे बनाए, नीचे से लेकर ऊपर तक, और वो भी अंधेरा, अंदर अंदर का जो वो होता था अंधेरा था, और अंधेरे में शायद कुछ उन्होंने लाइट का बंदोबस्त किया था, और जिस तरह से उन्होंने आर्टिस्ट ने बनाए थे, बहुत दिन तक इतना उन्होंने उनका अच्छी तरह से बनाए थे, तो आर्टिस्ट का अपने सब्जेक्ट पे कितना स्किल था ये पता लगता है। कुतुब मीनार कई मीनारों और निर्मित द्वारों के लिए एक प्रेरणा और प्रोटोटाइप थी। चांद मीनार और मिनी कुतुब मीनार कुतुब मीनार से मिलती जुलती है और इससे प्रेरित है।